श्रावस्ती लोकसबा सीट के प्रभारी और भाजपा नेता रामसुंदर चौधरी पर बदमाशों ने बुद्वार सुबह जानलेवा हमला कर दिया उनकी गाड़ी पर कई राउंड फाइरिंग की गई जिसमें भाजपा नेता के पीट में गोली लगी है उन्हेंने भाग कर अपनी जान बचाई लोगों के दोडने पर बदमाश मौके से फरार हो गए गायल नेता गुजिला अस्पिताल में भरती करवा गया है एसपी डॉक्टर गौरव ग्रोवर ने कहा कि जल्द हमलावरू की गिरफतारी की जाएगी भाजपा नेता रामसुंदर चौधरी बुद्वार की सुबा भेराईच से श्रावस्ती जा रहे थे वो अपनी कार से भेराईच बलरामपुर रोट स्थित देहात कोटवाली शेत्र के सपना फ्लोर मिल के पास पहुँचे थे तबी हमलावरू ने ताबर तोड फाइरिंग कर दी जिसमें भाजपा नेता घायल हो गए उन्होंने शोर मचाते हुए भाग कर अपनी जान बचाई सूचना पाते ही पुलिस ने उन्हें जिला अस्पिताल में भरती करवाया है हमले की खबर सुनते ही जिला अस्पिताल में भाजपा नेताओं का जमावड़ा शुरू हो गया देहाद कोतवाली नगर कोतवाली सी और एसपी ने मौके पर पहुँच कर भाजपा नेता के बयान भी लिये हैं ज्यादा जानकारी के लिए बने रही हमारे साथ लाइव उत्तर प्रदेश लखनौ